भाग्यशाली हैं जो हमें संतों का आशीर्वाद मिला है। संत नगर में वही व्यक्ति आ सकता है जिसके ऊपर विशेष कृपा हुई है और ख़ास करके आप सबके ऊपर विशेष कृपा हुई है, इसीलिए आप सब लोग हमारे साथ में इस संत भूमि पे Arogya Kendra में विभिन्न स्थानों से आप पधारे हैं। स्वास्थ्य लाभ लेना और स्थायी स्वस्थ रहना यह हर एक मनुष्य का अधिकार है। कई समय ऐसा होता है जहां पर हम दिनचर्या में ध्यान न देते हुए कुछ ऐसी दिनचर्या में गलतियां हो जाती हैं जाने अनजाने में, जिसके कारण से हमारे शरीर में रोग आता है। और अगर हम रोग मुक्त होना चाहते हैं तो एकमात्र समाधान है, वो है जो गलतियां हमने करी हैं, जो दिनचर्या में परिवर्तन किया है, जो अस्वस्थ दिनचर्या जी रहे हैं, वापस से हम स्वस्थ दिनचर्या में आ जाएं, उन गलतियों को सुधार कर, अपने आहार को परिवर्तन करके, अपने रहन-सहन को परिवर्तन करके स्थायी स्वास्थ्य हासिल कर सकते हैं। और ये एक परिवर्तन का समय है आपका जीवन का। जब आप ये समझते हैं कि रोग जाने का नहीं है और हर प्रकार की औषधियां, हर प्रकार की चिकित्सा पद्धति जब आप अपना के एकदम निराश हो जाते, तो ये द्वार प्राकृतिक चिकित्सा का, प्रकृति माँ का ये रास्ता हमको दिखता है किसी ना किसी मार्ग से, जिससे कि हम वापस से पूर्णता स्वस्थ हो सकते हैं। प्राकृतिक चिकित्सा और योग ऐसी पद्धति है जहां पर बीमार ना हो, रोग हुआ है उसको तो ठीक कर सकते हैं, पर रोग ही ना हो ऐसी चिकित्सा पद्धति अगर हम अपने जीवन में अपनाते हैं तो मैं समझता हूं कि रोग आने से पहले ही हम अपने आप को रोगग्रस्त ना हो उसके लिए रोक लेते हैं। जैसा कि प्राकृतिक चिकित्सा में कहा गया है कि आहार ही औषधि है।
अगर आप आहार को औषधि बना के लेंगे तो औषधियां नहीं लेनी पड़ेंगी, आहार की तरह। अभी क्या होता है, अभी पूरा दिन हम दवाई के चक्कर में रहते हैं। सुबह उठे तो दवाई, दिन में दवाई, शाम को दवाई, पेट दर्द की दवाई, सर दर्द की दवाई, कमर दर्द की दवाई, जलन की दवाई, एसिडिटी की दवाई, हर एक चीज की दवाई। पर क्या बिना दवा तंदुरुस्ती हासिल नहीं कर सकते? क्या थोड़ी सी मेहनत करके हम पूर्णतः स्वस्थ नहीं हो सकते? क्या क्या हम संपूर्ण स्वास्थ्य हासिल नहीं कर सकते? ये प्रश्न है जिनके उत्तर हमको Arogya Kendra में आके मिल जाते हैं। हम पूर्णतः स्वस्थ रह सकते हैं, संपूर्ण स्वास्थ्य हासिल कर सकते हैं और स्थायी स्वास्थ्य भी हमको मिलेगा, बिना दवा तंदुरुस्ती भी हमको मिलेगी जब हम प्रकृति के सिद्धांतों को अपनाते हैं। आप सब लोग भाग्यशाली हैं, जोरदार तालियां आप अपने लिए बजाएं, क्योंकि ऐसा मौका हर एक को नहीं मिलता। आज दस दिन, दस दिन के रोग निवारण शिविर सौ पूरे करके ये एक सौ एकवां शिविर जो है हम पूरा कर रहे हैं। आपको, आपने ये अनुभव किया है कि इस दस दिन की रोग निवारण शिविर की जो दिनचर्या है, प्रातः जागरण से लेकर रात्रि विश्राम तक, वो सारी प्रक्रियाएं आपने करी हैं। चाहे वो सुबह को प्रातः जागरण के बाद में योग अभ्यास हो, योगिक क्रिया हो, या चाहे वो आपका सुबह का गर्मा गर्म चाय हो। चाय पिया कि नहीं पिया? हाँ, क्या चाय दी तो थी सुबह को? नहीं, कॉफी नहीं दी थी हमने, तो चाय दी थी सुबह को, दिया तो था हमने। हाँ? भाई आपने पी क्या चाय? काढ़ा पिया, चाय तो नहीं पीना बाहर जाके, तो छूट गई ना चाय आपकी। और दस दिन के बाद जाके पीना है क्या? छूट ही गया है। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। आप मन से अगर ये मान लेंगे, ये संकल्प की भूमि है, विश्वास रखिए ये संकल्प की भूमि है। आप संकल्प करके जाएंगे। मेरे पास जो साधकगण पहले शिविर करके गए और अभी जो शिविर कर रहे हैं, वो स्वयं बताते हैं उन्होंने यहाँ से जाने के बाद चाय नहीं पी। हम वही कहें कुछ तो मिसिंग है, सर का इंतजार कर रहे थे, आप थे कहाँ?
तो जो लोग पहले चाय छोड़ के गए हैं उन्होंने वापस से चाय नहीं पी और आज तक ऐसी प्राकृतिक दिनचर्या अपना रहे हैं जिससे कि वो पूर्णतः स्वस्थ महसूस कर रहे हैं। जिस प्रकार गाड़ी धीरे-धीरे जंग खाती है, उर्जे पुर्जे ढीले पड़ते हैं, वैसे ही शरीर के साथ भी है। शरीर को भी मरम्मत की जरूरत है, शरीर को भी रिनोवेशन की जरूरत है, शरीर को भी शरीर निर्माण की आवश्यकता है, शरीर को भी साफ सफाई की आवश्यकता है। साफ सफाई कैसे करते हैं हम? बाहर से तो साफ सफाई करते हैं, अति सुंदर लगते हैं, पर आंतरिक सफाई, आंतरिक सफाई पे हम विशेष रूप से ध्यान नहीं देते। और प्राकृतिक चिकित्सा में आके विशेष रूप से आप आंतरिक सफाई करते हैं। तो सुबह की चाय के बाद में आपने अनुभवी चिकित्सकों के व्याख्यान सुने, अपने शंका समाधान किए, उसके उपरांत आपने हमारे चिकित्सकों का परामर्श लिया, उपचार विधि ली, उपचार लेने गए, उपचार पंच तत्वों के आधार पर शरीर शुद्धिकरण के आपको दिए गए यहाँ पर। उसके उपरांत आपके लिए यहाँ पर मस्त गर्मा गर्म भोजन तैयार था, था कि नहीं था? हाँ, अब नहीं बोलेंगे सर आप कि भोजन तो दिया ही नहीं। ये है आहार, औषधीय आहार, जिसमें आपका तीनों प्रकार का आहार हमने दिया। कौन सा? पक्व आहार, अपक्व आहार, फलाहार, और तीन दिन तो आप मस्त रसहार पे रहे। तो जब जो उपवास आप घर पे नहीं कर सकते थे वो उपवास आपने घर पे लगता था उपवास नहीं कर पाएंगे, पर यहां पर आके अब आपके मन से उपवास की भ्रांतियां और डर दोनों खत्म हो गई। अब ऐसा लगता है कि उपवास कर सकते हैं। उसके उपरांत आपने विश्राम एक से तीन किया, सायकालीन उपचार आपने लिया, उसके बाद औषधीय पेय जो रस आपको दिया गया वो आपने लिया, ध्यानात्मक क्रिया करी, सायकालीन व्याख्यान सत्र आपने सुने और रात्रि औषधीय आहार लेने के उपरांत आनंद मेले में आनंद लिया। ये पूरे दिन की दिनचर्या आपने यहाँ पर करी। मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि लगभग हर एक स्टेट से हमारे पास साधकगण यहाँ पर उपस्थित हैं। इस शिविर में मध्य प्रदेश से सोलह, उत्तर प्रदेश से ग्यारह, गुजरात से नौ, राजस्थान से पांच, तेलंगाना से चार, दिल्ली से तीन, महाराष्ट्र से तीन, बिहार से तीन, छत्तीसगढ़ से एक, आंध्र प्रदेश से एक और नेपाल से एक। हमारे पास सत्तावन साधकगण इस शिविर में जो जोरदार तालियां आप अपने लिए बजाइए। कोई छूटा तो नहीं ना? सात हैं, कम बोले क्या मैंने? दो छूट गए क्या?
सात। इसीलिए मैं आखिरी में जरूर पूछता हूं, कोई छूटा तो नहीं। आपने यहाँ पर जो दस दिन का शिविर किया है, अब बारी है उसका अनुभव सुनने की, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति ने, प्रत्येक साधकगण ने अपने अपने अनुभव तो जोड़े होंगे, कुछ अच्छे और कुछ अच्छे नहीं। तो हम चाहेंगे कि आप अपने अनुभव हमारे साथ में साझा करें, ताकि अगर हमसे आपकी सेवा में कोई कमी रह गई हो या और कैसे बेहतर कर सकते हैं, उसका सुझाव अगर आप देना चाहते हैं तो ये मंच आपके लिए है। मैं चाहूंगा पहले साधिकाएं जो पीछे कुर्सियां पड़ी हैं वहां पर आएं, विराजमान हो। प्रत्येक एक-एक व्यक्ति को, एक-एक साधकगण को तीन मिनट दिए जाएंगे, जिसमें आप अपना नाम, किस शहर से हैं, क्या तकलीफ थी, यहाँ पर उपचार के बाद में आपको कितना आराम हुआ, नहीं हुआ, और कुछ सुझाव हमारे केंद्र के लिए आप देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। समय का ध्यान रखें, तीन-तीन मिनट प्रत्येक व्यक्ति को जब अनुभव के लिए दिया है तो थोड़ा सा भी विलंब दूसरे साधक गण का जो है वो अनुभव कट शॉर्ट हो जाता है। इसीलिए आप आराम से ये अनुभव सत्र जो है हमारे साथ में साझा करें, ताकि हम और कैसे बेहतर हों और अच्छा कैसे करें उसके लिए भी हम उस पथ पर चल सकें। तो मैं आप सबसे निवेदन करूंगा कि पहले आएं और जो दस दिन रोग निवारण शिविर यहाँ पर आपने किया, उपवास किया, आहार, औषधीय आहार जो आपने लिया, आहार बनाने की विधि जो आपने यहाँ सीखी, घर पर कैसे हम पूर्णतः स्वस्थ रह सकते हैं उसके बारे में जो जानकारी आपको यहाँ पर मिली, उसके बारे में आप अपना अनुभव साझा करेंगे। आइए।
हेलो, सभी टीम को नमस्कार। ओम। मेरा नाम गोदाम्बरी नेगी है और मैं भोपाल से ही हूँ और मैं भोपाल से यहाँ तीसरी बार आई हूँ। पहला अनुभव से अभी ज़्यादा अनुभव है। मतलब पहले इतनी नेचुरोपैथी का इतना उत्थान नहीं था, अब ज़्यादा हो गया है और इस उसमें बहुत अच्छा लगा। और मेरे को सबसे बड़ी यहाँ पर है कि मेरे को बहुत बड़ी अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, जिसके कारण मैं पतंजलि से भी जुड़ी, जहाँ मैं योग करती रही और इससे मेरे हाथ पैर के जो जकड़न है वो नहीं हुआ। और उसकी उसके अलावा मैं यहाँ पर नेचुरोपैथी के लिए भी आई हूँ और मैंने नेचुरोपैथी का भी इलाज करा। नेचुरोपैथी में मेरे को थोड़ा बहुत हुआ है, बाकी थोड़ा रहा हुआ, शायद मुझे लग रहा कल तक मेरा ठीक हो जाएगा। और मैं गुलाब सर से तो हम जुड़े ही रहते हैं और उनके अनुभव लेते रहते हैं और मैं पूरा अनुभव नेचुरोपैथी का ही लूँगी। यहाँ मतलब जितने भी स्टाफ हैं, बहुत अच्छा उनका सोशल सर्विस बहुत बढ़िया है, सीनियर से लेकर के जूनियर तक सबका बहुत बढ़िया है। अर्जुन सर का लेक्चर भी बहुत अच्छा लगा। मतलब उनका लेक्चर हमने पहली बार सुना, पर हम आ, उनका अनुभव हमको बहुत अच्छा लगा, क्योंकि उन्होंने मतलब आ, बहुत ही अच्छी तरीके से हमको समझाया। Doctor Sanjeev, doctor Ramesh Tewani, doctor Gulab Rai, doctor Dinesh और और भी जितने भी डॉक्टर हैं जिनका नाम मेरे को मालूम नहीं है, मैं उनको भी धन्यवाद देती हूँ जिन्होंने इस सत्र को चार चाँद लगाए। और समय समय पर मैं मैं, मैं सोचती हूँ कि मैं यहाँ आती रहूँगी और इस कैंप का मैं लाभ उठाती रहूँगी। और मैं अपनी टीम से ये कहना चाहती हूँ कि सभी टीम वाले इस व्हाट्सएप से जुड़े रहें और अपना अनुभव हम लोगों को देते रहें। Thank you, thank you sir.
Hello. आदरणीय सिद्ध बाबू जी और उनकी पूरी टीम को मेरा बहुत बहुत नमन और शिविर में पधारे सभी भाई बहनों को मेरा नमस्कार। मैं झालावाड़ राजस्थान झालरापाटन से आई हूँ, कमला गुप्ता। मेरा वेट और फैट ज़्यादा होने के कारण मैं यहाँ आई हूँ और मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा और बॉडी में मतलब लग रहा है कि हाँ कुछ हुआ है और सभी को मेरा।
सभी को जय जिनेन्द्र। मेरा नाम आंचल मेहता है। मैं झालरा पाटन झालावाड़ राजस्थान से आई हूँ। यहाँ नेचुरोपैथी में मेरा फर्स्ट टाइम है, मैं फर्स्ट टाइम I हूँ। मुझे यहाँ आके बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और सारा स्टाफ बहुत ज़्यादा अच्छा, इवन डॉक्टर्स वगैरह सब सब में बहुत ज़्यादा सेवा भाव है।
मैं अपने डिटॉक्स करने के लिए आई थी और मेरा वेट बहुत ज़्यादा है मोटापे के कारण, क्योंकि लाइफ़स्टाइल मेरी बहुत गलत थी। जॉब एंड पढ़ाई की वजह से सिटिंग, सिटिंग एंड सिटिंग, उस वजह से मेरा वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। तो यहाँ पे आके मैंने लाइफ़स्टाइल आगे मतलब मुझे कैसे अ, सीखना है, करना है, अपने आगे कैसे लेके जाना है, वो चीज़ सीखी। और उपवास, उपवास तो मैं करती हूँ लेकिन सही तरीका नहीं पता था मुझे उपवास करने का कभी भी। आज मैंने वो चीज़ भी यहाँ पे आके सीख ली है, तो मेरा अनुभव बहुत अच्छा रहा यहाँ पे आके और सभी को थैंक यू सो मच।
सभी को जय श्री कृष्ण। मेरा नाम गीता गोयल, मैं झालरा पाटन झालावाड़ राजस्थान से आई हूँ। मेरे को बहुत सारी बीमारियाँ हैं, शक्कर, बीपी, थायराइड, अर्थराइटिस, एसिडिटी सबकी प्रॉब्लम थी, लेकिन यहाँ आई उस वहाँ यहाँ मेरे को बहुत अच्छा लगा। यहाँ का स्टाफ बहुत अच्छा है और यहाँ के सब डॉक्टर भी बहुत अच्छे हैं, सब सेवाभावी है और मेरे को यहाँ आके बहुत रिलीफ हुआ है पहले से। और हमारे सारे जो टीम के मेंबर है वो भी बहुत अच्छे हैं, इनके साथ भी सबके साथ बहुत अच्छा एंजॉय करके बहुत अच्छा लगा। जय श्री।
सबसे पहले मैं श्री Sant Hirdaram के चरणों में कोटिशः वंदन और सिद्ध भाऊ जी के चरणों में कोटिशः वंदन व सभी डॉक्टर्सों को भी मेरा नमस्कार, सभी साधु साधकों और साध्वियों को भी मेरा नमस्कार। मेरा नाम कुसुम मेहता, मैं झालरापाटन जिला झालावाड़ राजस्थान से आई हूँ। मैं यहाँ पर आई हूँ, फर्स्ट बार हूँ, पर मुझे आकर बहुत अच्छा लगा। मेरे परिवार वाले सभी मतलब बहुत सारे परिवार में से प्राकृतिक चिकित्सा में जाते आ रहे हैं कई समय से, पर जो यहाँ आके वो पिछले सत्र में उनने जो अनुभव लिया यहाँ का, वो जाकर हमको बताया, हमको सुनकर ऐसा लगा नहीं हमको भी जाना चाहिए, तो हमको बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर। और यहाँ का स्टाफ भी बहुत अच्छा है, बाकी मेंबर्स सब बहुत अच्छे हैं यहाँ के। और सभी डॉक्टर्स के जो हमने लेक्चर वगैरह सुने हैं, सबको सुनकर लगा है कि हमारे जीवन में हमको किस टाइप से हमारी दिनचर्या होनी चाहिए, कैसा हमारा आहार विहार आचार विचार होना चाहिए। शरीर की जो बीमारियाँ होती है, आहार तो हमारी औषधि है ही सही, उसके अलावा हमारे विचार कैसे होने चाहिए, विचार पर भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है इस बारे में कि हमारा शरीर कैसे स्वस्थ रहे। इस बारे में हम जाकर कोशिश करेंगे कि आगे भी हम यही यहाँ का जो सीखा है वो सब हमारे जीवन में उतारें। धन्यवाद।
ठीक है ठीक है ठीक है। नमस्कार। यहाँ उपस्थित सभी साधकों को मेरा नमस्कार। मैं बिहार से आई हुई हूँ। मैं बहुत दिन से मैं सुनी हुई थी कि यहाँ नेचुरोपैथी की ट्रीटमेंट बहुत अच्छी होती है। मैं पहले इससे पहले आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी कराती थी, तो मेरे सर्वाइकल के प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और ये जो कॉन्स्टिपेशन, गैस, एसिडिटी, ये सारी भी परेशानी मुझे है। यहाँ आके मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये दस दिन जो कैसे बीत गए पता ही नहीं चला। और यहाँ के सभी जो है सबका मतलब हेल्पफुल सभी यहाँ है। ट्रीटमेंट में भी सारे कुछ बहुत अच्छे हैं, सब कुछ सबने अच्छा व्यवहार सब सबके साथ मिला प्यार और हेल्प भी मिला सबसे। और मैं जो यहाँ आने के बाद जो सीखी अपने लाइफस्टाइल में, अपने दिनचर्या में जो भी परिवर्तन करना है, मैं कोशिश करूँगी आगे चल के वो सारी पूरी उसी दिनचर्या पर अपने आप को अपने डेली रूटीन में तैयार करूँ। और कोशिश तो करूँगी, लेकिन कितना कर, कोई अपने स्वस्थ रखने के लिए अपने शरीर को तो कोशिश करना ही होगा और करना ही होगा। यह मन में रखना होगा कि ऐसे ही चलना है ताकि आके जाके मैं स्वस्थ रहूँ। ठीक है, धन्यवाद।
हो जाएगा ऐसे लगता है मुझे। बहुत ही ऊँचा हो। नमस्ते, मैं डॉक्टर शारदा वैद्य नागपुर महाराष्ट्र से आई हूँ। यहाँ आने के कारण कि मेरे घुटने में दर्द था और बहुत सुस्त शरीर हो गया था, बीपी तो था ही और मेरा थोड़ा वजन भी बढ़ गया था। दस दिन में ये मेरे सभी प्रॉब्लम समाप्त हो गए। शुरू में मैं कुर्सी पे बैठे रही तो उठने के बाद मैं बतख की तरह चलती थी, तो अभी मैं अच्छे से चल सकती हूँ, नहीं मैं दौड़ सकती हूँ। इतना फर्क मुझ में आया। बिल्कुल। <laughs> मेरा वजन भी कम हो गया और फ्रेशनेस तो बहुत ज़्यादा आ गया। ऐसे लगता है पंख लग गए हैं मुझे अभी। <laughs> अभी मैं स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, जबरदस्त हूँ। ये दस दिन में मेरा कायाकल्प हुआ है। और ये वीडियो जहाँ भी जाएगा उन सबसे देखने वालों को मेरा निवेदन है कि एक बार तो भी ये प्राकृतिक चिकित्सा का अनुभव जरूर लीजिए। धन्यवाद।
सभी को सादर जय जिनेन्द्र। मैं यहाँ हृदयराम हृदयराम योग शिविर का नमन करती हूँ और यहाँ पर आकर, यहाँ पर मेरा दूसरा शिविर है। मैंने पहले नारायण सेवा संस्थान में लिया था फर्स्ट शिविर, ये सेकंड शिविर है, लेकिन यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा और यहाँ का स्टाफ भी बहुत अच्छा है, क्योंकि हम, मैं जैसे अ, अ, ये, ये शहद नहीं लेती हूँ तो यहाँ पर मेरे को उसके उपचा- जगह दूसरी कुछ चीज़ दी गई। और जैसे मैं लहसुन प्याज नहीं खाती हूँ तो मुझे यहाँ पर सभी ने सारा सहयोग किया, किसी चीज़ में कोई मना नहीं करा और सारा स्टाफ बहुत बढ़िया है। और यहाँ मेरे पे सर्वाइकल प्रॉब्लम थी, वो थोड़ी कम हुई है और, और तो कुछ ऐसी बीपी वगैरह की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम थी, वो सब सही है। वेट तीन किलो लॉस हुआ है यहाँ पर आकर, बस यही सब।
सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम सुनीता पाटीदार है। मैं एमपी से शाजापुर ज़िले से हूँ। मुझे L four L five slip disc की प्रॉब्लम है। अ, मुझे 10-12 साल से दिक्कत है। अ, मैं ऑपरेशन का सोच रही थी कि ऑपरेशन करवाऊँ, लेकिन हमारे रिलेटिव ने मुझे बताया कि आप वहाँ शिविर में जाइए, 10 दिन का कैंप जॉइन कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। और वाक़ई में मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे सभी डॉक्टरों से और सरों से पॉज़िटिव एनर्जी मिली और जीवन शैली कैसे जीते हैं, कैसा आहार हमें लेना चाहिए, वो सीखने को मिला और मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा। मुझे दिक्कत अभी तो है, थोड़ी-सी कम हुई है अभी, पर मेरी इच्छा है कि मैं और आऊँ यहाँ और पूरी दिक्कत अपनी कम करके जाऊँ। Thank you.
मैं उज्जैन से आई हूँ। नाम मेरा मीना विश्वकर्मा और मुझे शिकायत थी जोड़ों में दर्द और क्या बोलते पीठ में दर्द और बहुत सारे भी दर्द, लेकिन यहाँ आने के बाद मेरा सब सही हो गया और अगले कैंप में फिर आऊँगी।
सभी को मेरा नमन और हिरदाराम जी और उनकी टीम को मेरा शत शत नमन। मैं झालरापाटन राजस्थान जिला झालावाड़ से आई हूँ। मुझे पैरों में काफ़ी तकलीफ़ रही है। अभी मैं कई सालों से पैरों में मेरे बहुत तकलीफ़ है, तो उसकी वजह से मेरे को बहुत दिक्कत आ रही थी चलने में और उसमें मुझे फ़र्क तो लगा है अभी, लेकिन चाहती हूँ कि और फ़र्क लगे। यहाँ का स्टाफ वगैरह सब काफ़ी अच्छा है, सभी काफ़ी सहयोग सहयोग करते हैं, डॉक्टर्स भी काफ़ी अच्छे हैं। तो यहाँ पे आना चाहिए सभी को, एक बार का अनुभव तो सबको लेना ही चाहिए। इस तरह की डाइट हमें लेना चाहिए, ये सब हमें सीखना चाहिए। तो ये सब हमारे दैनिक जीवन में काफ़ी अनिवार्य है। हमें किस तरह का खान-पान हमारा होना चाहिए, किस तरह की डाइट हमें लेनी चाहिए, तो इससे हमें ज्ञान प्राप्त होता है। तो ये सब काफ़ी अच्छा है। धन्यवाद।
मैं सिद्ध बाबूजी के को प्रणाम करती हूँ और सभी साधक गणों को प्रणाम। मैं सुमित्रा खंडेलवाल मुल्ताई से आई हूँ, जिला बैतूल। मेरे पैरों में और कमर में बहुत दर्द था, उसमें अभी आराम हुआ है। यहाँ का स्टाफगण भी बहुत अच्छा है, उनसे हमें बहुत ही कुछ सीखने को मिला है और सभी को प्रणाम।
सभी को मेरा नमस्कार। मैं मीनू गोयल गाज़ियाबाद यूपी से आई हूँ और मेरे को सिर्फ <laughs> थायराइड की प्रॉब्लम है अराउंड 19 इयर्स से। तो शुरू में तो लगा था, डॉक्टर भी बोलते थे एक छोटी सी गोली खानी है, कोई बात नहीं, मैं भी खाती रही। फिर लगा अभी थोड़े टाइम पहले छोटे मोटे नेचुरोपैथी के कोर्सेज भी किए, जब छः सात साल पहले लगा कि नहीं छोड़नी है दवाई, बट समहाउ वो छूट नहीं पाई। फिर अभी फेब्रवरी में थोड़ा बीपी फ्लक्चुएट रहने लगा तो मैंने गुलाब सर से अपॉइंटमेंट लिया। तो पहले तो उन्होंने बोला कि एक्सेप्ट करो कि ये प्रॉब्लम है और इसका स्ट्रेस मत लो कि प्रॉब्लम हो गई है। तो एक वो बड़ा, बहुत बड़ा पॉइंट था। और दूसरा बात कि मैंने कहा सर मुझे आपसे ट्रेनिंग लेनी है, तो सर ने बोला कि यहाँ पे जब कैंप में आओगे, कैंप में आओ, उसमें ही आपकी बहुत ट्रेनिंग हो जाएगी। तो अब जैसे ही मौका मिला मैं यहाँ पे आई हूँ। और मुझे एक और प्रॉब्लम थी कि 20 सालों से मेरे पैर में बहुत दर्द रहता था, तो डॉक्टर्स को समझ नहीं आता था क्यों है, तो यहाँ आके वो प्रॉब्लम पूरी सॉल्व हो गई है। <laughs> Thank you so much everybody.
सबसे पहले तो संत हिरदाराम साहब जी के चरणों में मेरा नमन, पूज्य संत सिद्ध बाबूजी को मेरा प्रणाम और आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम प्रिया बक्सानी है, अहमदाबाद से। मैं चार महीने पहले यहाँ आई थी, तब मुझे एरियो में बहुत दर्द था, तब तो ठीक हो गया। अब फिर फिर से आई हूँ चार महीने बाद, अभी कुछ भी नहीं है, ठीक है, सिर्फ डिटॉक्स के लिए। लेकिन यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगता है और सबका बहुत प्यार, बहुत हेल्पफुल, सब बहुत सब प्यारे हैं यहाँ, बहुत अच्छा लगता है। मैं कहूँगी कि दोबारा साल में एक बार तो यहाँ आना ही चाहिए। Thank you.
मैं जूही बिष्ट, मुझे यहाँ पे आके काफ़ी अच्छा लगा। मेरे को हाई बीपी का प्रॉब्लम था, वो थोड़ा बीपी डाउन हो गया और अ, मुझे कॉन्स्टिपेशन भी था, उसमें भी आराम मिला है। और अ, मुझे अ, यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा, सबसे मिलके जुल के और सबका स्टाफ काफ़ी हेल्पफुल है और सब कोई बहुत अच्छा रहा और इसके लिए धन्यवाद।
सभी को मेरा नमस्कार। मैं दिल्ली से आई हूँ, गाज़ियाबाद। मेरा नाम रजनी है और स्पेशली मैं यहाँ इस शिविर में आई थी अपने थायराइड के लिए और मेरी छोटी-मोटी प्रॉब्लम्स थी, जैसे मेरे बैक में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी। एक्चुअली मैं योगा टीचर भी हूँ, तो फॉरवर्ड बेंडिंग करने की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। मैं फॉरवर्ड बेंडिंग नहीं कर पा रही थी। बट यहाँ जो मुझे ट्रीटमेंट मिली उससे मैं परफेक्टली फ़ाइन हूँ अभी। Thank you so much सभी स्टाफ लोगों का, सर लोगों का, यहाँ के डॉक्टर्स लोगों का, जो इतने अच्छी तरीके से मतलब हमें ट्रीटमेंट दिए और मेंटली भी और फिज़िकली भी, इमोशनली तीनों तरीके से हमें हेल्दी बनाया। ये मुझे बहुत अच्छा लगा। यहाँ का किस तरीके से सबको इन्वॉल्व रखना, करना, बताना, मतलब लिटरली मैं फर्स्ट टाइम मतलब अपनी फैमिली से अलग होके इतने 10 दिन बिताई, मतलब 9वाँ दिन है ये। मतलब बहुत अच्छा लगा, मतलब ऐसे नहीं लगा कि मैं अपनी फैमिली से अलग हूँ, मुझे लगा कि इतनी बड़ी फैमिली मुझे यहाँ मिल गए आप सब लोगों के रूप में। तो थैंक यू सो मच सभी स्टाफ लोगों का मेरा धन्यवाद। Thank you so much.
साधिकाओं के अनुभव सुनने के साथ जोरदार तालियाँ उनके लिए। एक अनुभव है जो हमको एक साथ बांध के रखता है। एक अनुभव है जो हमें हमारे जीवन में हमेशा उत्साहित रखता है। एक अनुभव है जो हमें हमारे जीवन में कभी वापस से गलतियाँ करने का मौका नहीं देता। एक अनुभव है जो हम अपने आप को सदैव के लिए खुश रख सकते हैं। इसीलिए आपने दिल से अपने अनुभव हम सबके लिए साझा किए, हम सबके साथ में आपने अपने अनुभव बांटे हैं। वैसे ही जब अनुभव सुनते हैं तो हमें लगता है कि हम भी समाज के लिए कुछ कर रहे हैं, पर सच्ची बताऊं ये ताकत हम डॉक्टर्स में, यहाँ के स्टाफ में नहीं है। यहाँ की बात ही अलग है। यहाँ की बात इसलिए अलग है क्योंकि यहाँ के कण कण में, यहाँ के एक एक भूमि के कस्से में संत जी का वास है। आप यहाँ पर महसूस कर सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो अपनापन लगेगा, जो आपको परिवार, क्योंकि आप कहाँ से, हम कहाँ से, आप अलग-अलग जगह से आए, पर आज बताइए मेरे को, एक ग्रुप बनने के बाद आपको लग रहा है कि आप परिवार के सदस्य नहीं हैं? एक परिवार ही लग रहा है ना। कहाँ कहाँ पर थे? ब्रह्मा, ब्रह्मा जी कहते हैं कि हर किसी के अंदर मेरा कण है, पर विचारों से तो अलग-अलग है, स्थान से तो अलग-अलग है। यहाँ आके ब्रह्मम सत्यम जगत मिथ्यम, ये कहानी हो जाती है कि एक ब्रह्मा ही सत्य है, इसीलिए सबके अंदर वही तो कण दिख रहा है। और यहाँ पर एक परिवार की तरह हम रह के अपने आप को स्वस्थ करते हैं, तो समूह की शक्ति काम करती है आपको स्वस्थ करने में। इसीलिए अब मेरा निवेदन है साधकों से कि वो आए, मंच पर रखी कुर्सियों पर पीछे विराजमान हो और अपने-अपने अनुभव दिल से साझा करें। आइए, जोरदार तालियां हमारे साधकों के लिए, ताकि शर्माए नहीं और आए, अनुभव साझा करें। आइए, दिल्ली वाले देर ना करें, जल्दी आए। आइए।
सभी लोगों को प्रणाम करता हूँ। यहाँ का पूरा संस्थान और यहाँ पर कार्यरत जितने भी भाई और बहनें हैं, चाहे वो डॉक्टर्स के रूप में हों, चाहे वो उपचार परिचारक के रूप में हों, सभी लोगों का जो सहयोग है वो अद्वितीय है, काबिल तारीफ़ है, प्रेरक है, हमें प्रेरणा दे रहा है। मुझे तो कम से कम प्रेरणा दी है कि मैं अपना समाज में, मैं समाज सेवा का कार्य भी करता हूँ, गायत्री परिवार का जिला संयोजक हूँ, इसके अलावा अपने वैश्य महासम्मेलन का भी अध्यक्ष हूँ। तो मैं और अच्छे से अपने समाज की सेवा करूँ, ये प्रेरणा मुझे यहाँ से प्राप्त हो रही। सभी लोगों का, यहाँ के संस्थान के सभी लोगों का मैं हृदय से धन्यवाद देता हूँ। रही उपचार की बात, तो निश्चित ही यहाँ पर आने वाले हर व्यक्ति ने अपने आप में परिवर्तन महसूस किया है, मैंने भी महसूस किया है। मेरा भी तीन किलो वजन कम हुआ है। वस्तुतः मैं अपनी पत्नी को लेकर आया था इलाज कराने और साथ में मैं भी जुट गया अपना इलाज कराने के लिए। मेरा भी तीन किलो वजन कम हो गया, जो भविष्य में मेरे लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
हमारे नाम राशि हैं डॉक्टर साहब, ये भी मुझे एक बड़ी प्रेरणा है। साथ में यहाँ पर जितने भी भाई और बहन जो भिन्न भिन्न स्थानों से आए, वास्तव में कहीं ना कहीं उनके मन हम सब लोगों के एक थे और कहीं ना कहीं आपकी कुंडली में हम और हमारी कुंडली में आप लोग बैठे हुए थे। आप लोगों की मधुर स्मृतियाँ आप लोगों के स्वास्थ्य लाभ के लिए भविष्य में आपको स्वास्थ्य लाभ होता रहे, उसकी मंगल कामना के साथ अपनी बात यहीं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।
नमस्कार। ओम। परम पूज्य Sant Hirdaram जी ने जिस सेवा भाव से इस संस्थान को शुरू किया, मैं यहाँ के हर व्यक्ति में सीएमओ से लेकर के और जो और लोग भी हैं उनमें वो देखता हूँ। और जो ट्रस्टी हैं डॉक्टर रमेश, आदरणीय भाऊ जी, लता तेवानी जी और सीएमओ डॉक्टर गुलाब राय, ये सब इस संस्थान की ट्रीटमेंट के प्रेरणा स्रोत हैं। हम लोग यहाँ आए हैं नेचुरोपैथी सीखने और 10 दिन में आप डिटॉक्सिफिकेशन आपका हुआ भोजन से और आपको नेचुरोपैथी की क्रियाएँ सिखाई गई हैं। इससे अगर अभी लाभ नहीं हुआ तो आपको आगे जा कर के लाभ प्राप्त करना है। आपने सीखा है, हो सकता है किसी को इसी ट्रीटमेंट से ही फ़ायदा हुआ हो और हो भी सकता है अगर वो उसके शरीर में पहले से कम आदतन जो जहर हैं वो कम रहे हों। मैं तीसरी बार यहाँ आया हूँ और नेचुरोपैथी मैं सोचता हूँ, अब देखिए एलोपैथी जो है वो इमरजेंसी में काम तो आती है, लेकिन उसका साइड इफ़ेक्ट कब क्या हो जाए ये पता नहीं, दवाइयाँ लगातार खाने से। होम्योपैथी बहुत अच्छी लगती है, उससे फ़ायदा हो ना हो वो तो, लेकिन अच्छी लगती है। आयुर्वेद तो बहुत बड़ा नाम है, लेकिन आ, उसमें उल्टी, दस्त और बुखार का इलाज नहीं है, है? तुरंत इलाज नहीं है, अभी तक तो हमें मिला नहीं। मेरे एक मित्र हैं उत्तराखंड में, वो डायरेक्टर रिटायर हुए हैं मेडिकल उससे, आयुष से ही हैं वो, बीएमएस थे और वो है और मेडिकल मतलब डिप्टी डायरेक्टर मेडिकल तक पहुँचे वो। लेकिन उनका अनुभव, वो अभी धरने पे बैठे हुए हैं कि आयुष डिपार्टमेंट अलग क्यों कर दिया गया। आयुष को नेचुरोपैथी से भी जोड़िए और एलोपैथी से भी जोड़िए, तो वो, वो तब जा कर के वो होगा। अब जैसे हम जो हम लोग जो ज़्यादातर जो बुज़ुर्ग लोग आए हैं उनको जरा कहते हैं ना, जरा जन्म दुखो दता तप्यमान, तो जरा से संबंधित बीमारियाँ हैं, अब उनके लिए नेचुरोपैथी से हमको शरीर हमारा स्ट्रेंथन तो होता है, लेकिन वो चीज़ें जैसे नींद का है, और इसके लिए मैं डॉक्टर गुलाब राय मुझे बहुत गौर से देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि इसमें कुछ रिसर्च किया जाए नींद के लिए। हमारा शरीर जो है एक मशीन की माफिक है, अगर आप सिलाई मशीन को ऐसे ही छोड़ देंगे, उसको चलाएंगे नहीं, उसकी ऑयलिंग नहीं करेंगे, उसका मैल साफ नहीं करेंगे, तो उसका सारा उसका ऑपरेशन बिगड़ जाता है। तो ये शरीर को ऑपरेशनल रखने के लिए नेचुरोपैथी आवश्यक है, और यही एक विकल्प है इन बाकी तीनों जो पद्धतियां हैं आपके इलाज की। तो मुझे जो हमारे साथी जो यहाँ आए हुए हैं, बहुत अच्छी टीम रही, कहीं किसी ने किसी से झगड़ा नहीं किया, किसी से <laughs> सबसे प्रेम से रहे, अच्छा समय बिताया। मैं उन सबको धन्यवाद देता हूँ और डॉक्टर गुलाब राय और उनकी टीम को भी धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने हम लोगों की 10 दिन बहुत बढ़िया रूटीन मेंटेन किया और हमको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें खिलाई, नई नई चीज़ें सिखाई और हमको डिटॉक्स किया। नमस्कार, धन्यवाद।
मेरा नाम ब्रजकिशोर खंडेलवाल है। मैं मुल्ताई जिला बैतूल मध्य प्रदेश से आया हूँ। मैं सर्वप्रथम परमहंस Sant Hirdaram जी महाराज और श्रद्धेय प्रेरणा स्रोत बाबूजी, जिनके दर्शन का भी हमें सौभाग्य नहीं मिला, उनके कुटिया पे भी गए थे लेकिन वो हमको मिल नहीं पाए। मैं उनको भी नमन करता हूँ। यहाँ उपस्थित चीफ मेडिकल ऑफिसर गुलाब राय जी और उपस्थित साधक भाइयों बहनों, इनको भी सबको नमन है। मैं यहाँ पे आया, जब मुझे नेचुरोपैथी का पता चला तो मुझे, मैं यही समझता था कि नेचुरोपैथी में मिट्टी, पानी या ऐसे ही कुछ इलाज होता है। मेरे को इसकी पूरी जानकारी नहीं थी। जब मेरे एक मित्र ने मुझे जानकारी दी कि इस तरह यहाँ पे उपचार होता, तो मैं यहाँ पर अपनी धर्मपत्नी के साथ आया हूँ और मेरे पैर, पैर में बहुत ज़्यादा दर्द था। यहाँ पे एक पैर में दर्द था और दूसरे में मेरे आते आते मोच हो गई, तो मैं खड़ा भी नहीं हो पा रहा था, बड़ी मुश्किल से चल पा रहा था। यहाँ पे आया, यहाँ का उपचार चालू किया और मुझे बड़ा पैरों में आराम मिला और एक पैर में अभी 75-80% आराम हो गया है, 15-20% रह गया, तो वो जो यहाँ उपचार बताया है वो वहाँ घर जा कर के हो जाएगा। मैं सभी भाइयों से कहना चाहूँगा, अभी जो भी मेरा वीडियो और वो देख रहे हैं कि यहाँ आए और अपना प्राकृतिक उपचार कराएं। यहाँ पे यह आके मालूम पड़ा कि हम किस तरह अपना प्राकृतिक उपचार के साथ में उपवास और अपक्व आहार से हम अपना और ट्रीटमेंट कर सकते हैं। यानी खुद डॉक्टर बनो, ये बिल्कुल यानी रोगी को खुद डॉक्टर बनना है, ये यहाँ पे सिखाया गया है। अपने साथ दूसरों को भी जोड़ो, ये यहाँ पे बताया गया है। ये बहुत अच्छा है। हम जुड़ेंगे, हमारा समाज स्वस्थ रहेगा तो भारत स्वस्थ रहेगा। मैं इसी के साथ अपने।
संत हृदय राम और बाबूजी के चरणों में मेरा नमन और यहाँ के सीएमओ मिस्टर गुलाब और प्रिय साधकों, मैं यहाँ पे दूसरी दफ़ा आया हूँ। पिछली दफ़ा मैं यहाँ पे अप्रैल 2022 में आया था। तो ये इस कैंप में आने के लिए मैं काफ़ी देर से सोच रहा था, पर बीच में कोरोना आ गया, इसलिए इन्होंने मेरे फिर पैसे वापस भेज दिए थे। जबकि मैं इनकी वीडियो काफ़ी देर से देख रहा था और ऑब्ज़र्व कर रहा था सारी चीज़ें, मुझे काफ़ी चीज़ें समझ में आ गई थी। जब कोरोना आया था तो मुझे दोनों दफ़ा कोरोना हुआ, पर मैंने एक टैबलेट नहीं लिया उसके लिए और तीन दिन भी मैं ख़त्म कर लेता था उसको। तो यहाँ के आ, यहाँ पे आने के बाद हम बहुत चीज़ें सीखते हैं, पर मुझे आए हुए यहाँ पे डेढ़ साल हो गया था। कुछ ऐसी त्रुटियाँ भी थी जो मुझे समझ में नहीं आती थी, इसलिए मैंने मन बनाया कि मैं यहाँ पे चलूँ और वो कमियाँ जो हैं उनको सुधारूँ। और यहाँ पे आके मैंने उनको सब जो मुझे डाउट्स थे वो मैंने क्लियर भी किए। अब कई दफ़ा क्या होता है कि जैसे हम यहाँ से सीख के चले गए, परंतु हम उसको जब घर में जाके यूज़ करते हैं तो उसमें थोड़ी गड़बड़ हो जाती है, उसकी वजह से हम परेशान भी हो जाते हैं। जैसे पिछली दफ़ा मैं आया तो यहाँ पे ग्रीन जूस बहुत अच्छा, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो मैंने इनसे पूछा कि ये कैसे बनता है, सब कुछ सीख लिया। घर जाके मैंने बनाया और मुझे लगा ये तो जैसे पानी पूरी का पानी है वो है, तो मैंने उसमें क्या किया, इसमें हरी मिर्च भी डाल दो और लाल मिर्च भी डाल दो और बाहर बाज़ार से जाके पानी पूरी का मसाला जो होता है ना, उसका जो पैकेट आते हैं वो भी ले आया, वो मिला लिया। तो मुझे थोड़े दिन के <laughs> बाद ये हुआ, घर वाले पूछते हैं ये आपको वहाँ पे सिखाया गया था, और गोलगप्पे भी ले आया मैं, वो भी पैकेट रोज़ ले आता था। तो मैं रोज़ सुबह चार वो और शाम को भी चार खाता था कि वो पूछते थे क्या है, मैंने कहा ये ग्रीन जूस है, तो वो कह रहे बढ़िया बढ़िया ग्रीन जूस है। तो मुझे थोड़े थोड़े टाइम के बाद क्या हुआ कि मुझे सिर में दर्द हुआ, क्योंकि मुझे स्टंट पड़ा हुआ है और मेरा ट्रीटमेंट भी चल रहा था डॉक्टर के पास। तो मुझे लगा कि कुछ गड़बड़ हो गया है, तो मैंने कुछ कहीं गड़बड़ कर दिया है। तो फिर मुझे समझ आया कि वो जो नमक ज़्यादा तूने पी लिया ना, ये सब उसी की प्रॉब्लम है। फिर इमीडिएटली मैं डॉक्टर के पास गया, तो मैंने देखा तो मेरा उस टाइम बीपी जो नीचे का था वो 110 था। तो फिर वो मैंने मेडिसिन खाई और ठीक हो गया। अभी क्या है कि ये मेडिसिन मेरी चल रही हैं, जब से 2017 में पड़ा था स्टंट, तब से मेडिसिन चल रही है। शुगर की भी चल रही थी और बीपी की भी चल रही थी और ये इकोस्प्रिन जो ब्लड थिन करना है वो भी चल रही थी। तो शुगर की तो मैंने पहले पिछली दफ़ा जाया था तभी इन्होंने मुझे छुड़वा दी थी, पर बीच बीच में जब बढ़ जाता था तो मैं उस टाइम खा लेता था, फिर छोड़ देता था। तो अभी मैं यहाँ पे फिर जब आया हूँ तो मैंने वो शुगर की मेडिसिन अब खा मैं नहीं लेता और शुगर ऑलमोस्ट ठीक आती है। और बीपी भी जो है वो भी ठीक आ रहा है और मैं पिछले तीन दिन से बीपी की मेडिसिन नहीं ले रहा, सिर्फ एक टैबलेट ले रहा हूँ इकोस्प्रिन, बाकी सब मैंने छोड़ दिए। तो यहाँ पे आने के बाद हम बहुत चीज़ें सीखते हैं और ऐसे लगता है कि जैसे हम खुद डॉक्टर बन गए हैं। तो आज मैं सुबह जो है अपने फ्रेंड का ना वो बीपी चेक कर रहा था, मैंने कहा मुझे आता है सब देखना, तो मैंने चेक किया, फिर डॉक्टर वो संजीव हैं, मैंने कहा देखो ये कितना है इसका एक सौ बीस चालीस एटी आया, तो उन्होंने कहा हाँ जी बिल्कुल ठीक आया। तो इन्होंने मेरी फ़ोटो भी खींच के व्हाट्सएप पे डाल दी इस ग्रुप में। तो मतलब हम काफ़ी चीज़ें सीखते हैं और अच्छी नॉलेज होती है। तो जैसे कई चीज़ें हैं और फिर यहाँ पे इतने अच्छे प्रोग्राम चलते हैं कि जो भी सारे डॉक्टर हैं इतने अच्छे हैं, अच्छी नॉलेज देते हैं। जैसे डॉक्टर अर्जुन हो गए, डॉक्टर गुलाब हो गए, डॉक्टर रमेश जी हो गए, तो ये अच्छा इनका वो रहता है। पर मुझे एक चीज़ लगती है कि जैसे डॉक्टर अर्जुन तेवानी है, उनके लेक्चर कम से कम एक या दो बढ़ाने चाहिए, क्योंकि उसमें ज़्यादातर लोग इंटरेस्टेड रहते हैं। उसमें थोड़ा सा इंक्रीज़ करना चाहिए, जैसे भी ये मैनेज करें उसको, वो दैट इज़ रिक्वायर्ड. मेरे को पिछली दफ़ा भी ये चीज़ जो है कमी लगी थी और इस दफ़ा भी लगी है कि वो he is not able to complete this topics, तो उसमें वो करना चाहिए, क्योंकि जो उनकी नॉलेज है साधकों को उसका जो है अच्छा मिलना चाहिए, क्या उनसे प्राप्त कर, हम तो खूब उनसे सीखते हैं जी, हम तो जाके उनके पास भी बैठे रहते हैं और काफ़ी नॉलेज भी देते हैं। तो बाकी ओवरऑल जो है अच्छा रहा यहाँ का एक्सपीरियंस, सभी लोग बढ़िया रहे, किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं। और यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं कि आप पैसे भी रख के चले जाओ ना, you need not worry about it, वो वैसा का वैसा ही आपको मिलेगा। पिछली दफ़ा भी मैंने ये ऑब्ज़र्व किया था, तो मैं तो अपने पैसे जो है ना मोबाइल के पीछे रख जाता था <laughs> और वो वैसे के वैसे ही मिलते थे मुझे। मतलब ये इस इस तरह से जो है ना ये व्यवहार बहुत ही अच्छा लगा मुझे। और मेरा एक ये अनुरोध है सभी साधकों से कि जैसे यहाँ पे शाम को जो इन्होंने रखा हुआ है उसका एंटरटेनमेंट का, वो सबको ज्वाइन करना चाहिए। एंटरटेनमेंट में क्या होता है कि आपके जो हार्मोन्स जो हैं, जो हैप्पी हार्मोन्स हैं, डोपामिन, सेरोटिन, ऑक्सीटोसिन वगैरह, ये इंक्रीज़ होते हैं। तो इससे क्या है आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। तो काफ़ी लोग जो है ना उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते और काफ़ी करते भी हैं, तो उनको मैं ये सुजेस्ट करता हूँ कि आप जो है ना कम से कम हँसते रहिए, तो आपका सेरोटिन और डोपामिन वैसे ही बनता रहेगा। तो ये चीज़ें थोड़ी सी करनी चाहिए। बाकी हमें जो शाम को प्रोग्राम होता था रमेश तिवानी की, हमें खूब वो ल, कमी लगती थी कि वो अच्छी तरह से उसको ऑर्गेनाइज करते थे। हालाँकि इन दोनों डॉक्टरों ने भी अच्छी तरह से किया, परंतु उनके जो बीच-बीच में से वो आते थे, वो अच्छे लगते थे। तो इसलिए हम ये चाहते हैं कि उनका कम से कम जो एंटरटेनमेंट प्रोग्राम है, उनमें उसकी प्रेजेंस होनी चाहिए। Thank you.
परम आदरणीय हृदय राम साहब, पूजनीय सिद्ध जी, बाबू जी और पूजनीय रमेश जी, पूजनीय अर्जुन जी और सीएमओ साहब, मैं सभी का अभिनंदन करता हूँ और सभी साधकों का भी अभिनंदन करता हूँ कि हमने एक दूसरे के साथ मिलके दस दिन कैसे गुजारे, ये हमें पता ही नहीं लगा। और ये मैं भी 40 साल से पूरे देश में काम कर रहा था, भ्रमण कर रहा था, तो मैंने कभी नहीं सोचा था, पढ़ा था, लेकिन मुझे नहीं लगता था कि ये सोच ऐसी होगी। मैंने कहा ये जो वे फ्री लोग हैं उनका काम है ये है। जब मैंने आया तो मेरी सबसे ज़्यादा ज़्यादा सोच बदली और सोच बदलने के साथ साथ मैंने सोचा कि ये इतना कठिन काम नहीं है जैसे सोचता था। तीन दिन उपवास मैंने कभी जीवन में साठ साल में कभी मैंने व्रत नहीं रखा। मदर के साथ कभी रखता था, इंटर लंच तक रखता था, फिर खा लेता था, मेरे से भूख सहन नहीं। लेकिन यहाँ मैंने इनका इतना अच्छा सिस्टम है कि तीन दिन तक रखने के बाद भी भूख या कमजोरी नहीं लगी, क्योंकि इन्होंने बड़ा प्लानिंग और बड़ा मेडिकेटेड वे में प्लान बनाया है, जिसका मैं बड़ा आभार व्यक्त करता हूँ। और मैं सभी को बताऊंगा जो चाहते हैं कि ये नहीं हो सकता। और ये आज का दिन वास्तव में ये एक भावभीनी विदाई का प्रोग्राम है, तो इसमें मेरे को थोड़ा सा इमोशनल भी हो रहा हूँ। और मैं ये कह रहा हूँ, एक दो लाइन अगर परमिट करें कि अभी अलविदा मत कहो दोस्तों, न जाने कहाँ फिर मुलाकात हो, क्योंकि बीते हुए लम्हों की कसक साथ तो होगी। इन्हीं लाइनों के साथ मैं ये कह रहा हूं कि हमने यहाँ से संपर्क टूटा तोड़ा नहीं है। हम तीन लोग जो दिल्ली से आए, हम तीनों ने अर्जुन साहब के आदेशानुसार हम तीनों एक साल का कोर्स कर रहे हैं। और जबकि मेरे पास समय की बहुत कमी है, क्योंकि मैं वकील भी हूँ, वकील लोग काम बहुत करते हैं, रिजल्ट कम आता है, ये सब लोग कहते हैं। लेकिन उसके बावजूद हमारे सर ने सबसे पहले फार्म भरा, हम हमको लाने वाले सर ही हैं। जब सर ने फार्म भरा तो मुझसे रहा नहीं गया, मैंने कहा ये तो अब रो देंगे अगर मैं फार्म नहीं भरूंगा। हम तीनों लोगों ने फार्म भरा, हम एक साल बड़े अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और उसका रिजल्ट देंगे और आते रहेंगे। और हमने गुलाब सर से भी बात की है कि हम इनके जुड़े रहेंगे और जितनी हमसे हो जाएगी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष सहयोग हमेशा इसका करेंगे। इसी के साथ मैं धन्यवाद लेता हूं सभी साधकों का, स्टाफ का, डॉक्टर का, जूनियर डॉक्टरों का तो खासकर बहुत ज़्यादा सहयोग रहा और सबके साथ धन्यवाद लेता हूं। समय समाप्त। ओके, धन्यवाद।
सबसे पहले अ, संत साईं शिरोमणि साईं संत साईं हिरदाराम साहब जी के चरणों में कोटि कोटि नमन करता हूँ और परम श्रद्धेय सिद्ध भाव जी के चरणों में कोटि कोटि नमन करता हूँ। मेरा नाम विनोद बक्सानी है, अहमदाबाद से आया हूँ। मैं पहले भी 2019 में आके गया हूँ, तब स्किन प्रॉब्लम ही था। अभी फिर से हुआ है क्योंकि गलत दिनचर्या वापस से स्टार्ट की मैंने, यहाँ सीख के गया था सब कुछ, लेकिन उसको फॉलो नहीं किया। फिर अभी वापस से अच्छे से सीखा है और फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट फ़ायदा है अभी और आगे आ, करूँगा, अच्छे से करूँगा, जैसे पहले की तरह हो जाए। मेरा पूरा उतर गया था, लेकिन वापस इस बार आ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया था, तो मैं आया और बहुत अच्छा फ़ायदा हुआ है यहाँ पे। और धन्यवाद कहना चाहूँगा आरोग्य केंद्र की टीम को, डॉक्टर रमेश टेवानी सर को, डॉक्टर अर्जुन टेवानी सर को और डॉक्टर गुलाब सर को। इन्होंने बहुत अच्छी तरह से समझाया है मुझे और उसको अभी फॉलो करूँगा अच्छे से। और सबको एक बात कहना चाहता हूँ, जिन जिन को यहाँ पे फ़ायदा हुआ है वो अपने फैमिलीज़ को, रिलेशन वालों को, सबको कहें कि यहाँ आके फ़ायदा उठाएं। धन्यवाद।
हरिओम। परम पूज्य संत जी, बाबूजी, हमारे शिक्षकगण, इनको सबको नमन करता हूँ। मैं जलगांव महाराष्ट्र, रमेश जोशी। मैं 2019 से हर साल यहाँ पे आता हूँ। यहाँ पे मुझे कोई पहले तकलीफ नहीं थी, लेकिन कुछ तकलीफ न हो इसके लिए मैं यहाँ हर साल आता हूँ। लास्ट ईयर अगस्त महीने में मेरा एंजियोप्लास्टी हुआ। एंजियोप्लास्टी होने का कारण ये था क्योंकि मैं खुद जो अपने जो पंढरपुर की जो यात्रा रहती है उसमें 700 किलोमीटर पैदल एक महीना चलते गया। उम्र के हिसाब से वो आपको योग्य नहीं है ऐसा डॉक्टरों ने बताया था, लेकिन तो भी मैंने जिद करके गया। आने के बाद में मेरा थोड़ा सा बीपी बढ़ गया और हार्ट में थोड़ा प्रॉब्लम बताया। ज़बरदस्ती घर वालों ने ये एंजियोप्लास्टी, एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी दोनों करवाए। ब्लॉकेज तो ज़्यादा है थे ही नहीं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि एंजियोप्लास्टी के बाद में अपने जीवन भर अपने को टैबलेट लेने पड़ती है। ये जब मुझे मालूम पड़ा तो मुझे बहुत ये गलत लगा कि मैंने एंजियोप्लास्टी की क्यों।
दो महीने मैंने मेडिसिन ली। दो महीने के बाद में मैंने सोचा कि मेडिसिन ही लेना है तो फिर क्या काहे का आ, क्या मतलब नहीं है उसका। इसीलिए मैंने एक साल से वो मेडिसिन पूरा छोड़ दिया और पूरा जो यहाँ से सीख के जाता हूँ वो सभी अपने आचरण में लाता हूँ। क्योंकि 2019 से मेरी चाय छूट गई। 2019 से मुझे फास्टिंग कैसा करना, किस तरह से उसका कंट्रोल करना, इसीलिए मैं अभी महीने में तीन व्रत तो ज़रूर करता हूँ, दोनों एकादशी चतुर्थी, जिसमें मैं हो सके उतना पूरा का पूरा 90 परसेंट तो भी मैं पूरा दिन भर भूखा ही रहता हूँ। शाम को कुछ थोड़ा सा लिया, उसके सिवा कुछ नहीं। यहाँ का जो माहौल है बहुत ही अच्छी तरह से सभी स्टाफ मेंबर्स बहुत अच्छी तरह से तीन साल से मैं देख रहा हूँ, किसी बात की कभी भी कंप्लेंट करने का किसी को मौका ही ये लोग नहीं देते। तो ये जो उनकी सेवा भाव सबके हृदय में है, ये सेवा भाव यहाँ सीखने जैसा है। उसके बाद में ये आप हमारे सभी जो साधक हैं उनके साथ में हमने जो समय बिताया, हमारे तरफ से उनको कोई गलत व्यवहार हुआ होगा तो मैं सभी से अप, अपना माफ़ी माँगता हूँ और आपको प्रणाम करता हूँ।
हेलो। मेरी आवाज़ में ही प्रॉब्लम है असल में। मैं नेतराम विश्वकर्मा उज्जैन से आया हूँ। आईटीआई में जॉब है मेरा इलेक्ट्रिकल। तो मैंने करीब चार डॉक्टर्स को दिखाया। सभी ने ऑपरेशन के लिए बोला मेरे को। लेकिन मैं ऑपरेशन से डरता था कि गले का ऑपरेशन है, अभी इतनी थोड़ी सी आवाज़ आ रही है तो कहीं और ना दिक्कत हो जाए। इसलिए मैंने ऑपरेशन नहीं किया। Arogya Kendra तो मुझे मालूम था। आ, मेरी बेटी यहाँ आ चुकी है करीब चार पाँच महीने पहले, उसने एक दो कैंप भी अटेंड किए हैं और ऐसे भी ट्रीटमेंट किया। Suman Vishwakarma L four L five में प्रॉब्लम था उसको, तो काफ़ी हद तक उसको आराम है। तो मैं बीच में उसको लेने और छोड़ने आया एक दो बार वाइफ के साथ, तो मैंने भी एक दो दिन ट्रीटमेंट लिया था, तो बहुत अच्छा लगा मेरे को। अभी आवाज़ में तो मेरे को ऐसा नहीं लग रहा है कि कुछ सुधार है।
हाँ जी, अच्छा मेरे को नहीं समझ में आ रहा <laughs> शायद आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो बस इसी उम्मीद से कि डॉक्टर्स ने जो मुझे बताया है मैं वो ट्रीटमेंट लूँगा। रही बात यहाँ के स्टाफ की, यहाँ का मैनेजमेंट जो है बहुत ही बेहतरीन मैनेजमेंट है। किसी भी स्तर पे चाहे थेरेपी हो, मालिश हो, पूरे सेवा भाव से काम करते हैं वो। मतलब चाहे खाने का हो, तो मेरे पास शब्द नहीं है इस बात को कहने के लिए तो। बाकी सभी का बहुत बढ़िया सहयोग रहा और मैं सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। Thank you sir.
संत शिरोमणि हृदयराम दास बापू और वो जो इसने ये संस्था खड़ी की है, ये मेरे को लगता है कि भगवान को इसको प्रेरणा दी होगी कि वो इतने सारे बड़े काम करके वो सबको ये इसके प्रेरणा मिले और स्वस्थ मिले। और जो इधर मैं आया तो मेरे को तो पता ही नहीं था कि इतने सारे इधर जो प्रॉब्लम है वो सोल्व होगा और ऐसी तरह की ये जो टेक्निक उधर होती है उपयोगी। मैं गुजरात से हूँ, गुजरात से प्रवीण भाई कलोला, गुजरात मोरबी। इधर जो मैंने देखा तो वो मेरे को ऐसा लगता है कि ऐसा काम कभी कोई कर ही नहीं सकता, क्योंकि इतना Ramesh sir, Arjun sir, Gulab sir और सब डॉक्टर से नान छोटे से छोटा डॉक्टर और जो सफाई करने वाला सबकी जो उधर जो सेवा रहती है वो बहुत लाख लाख वंदनीय रहती है। मेरे को ये प्रॉब्लम था, पहले एसिडिटी थी और पुराना एसिडिटी है और माथे का प्रॉब्लम था, सर का, सर दर्द, वो चालीस साल के था। लेकिन इधर जो आज दस दिन का आ, मैंने जो परहेज रखी इसमें बहुत मेरे को अच्छा लगता है। मैं सभी स्टाफ का और सभी आश्रम का सभी ट्रस्टियों का मैं पूरी तरह से धन्यवाद करता हूँ। जी।
मेरा नाम मणिकांत पाल है, मैं चंदौली से आया हूँ।
मेरा नाम मणिकांत पाल है, मैं चंदौली से आया हूँ। आप सभी लोग मेरे लगभग पिता तुल्य ही हैं और मैं सबको प्रणाम करता हूँ। अ, मुझे किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मैं बॉडी डिटॉक्स के लिए आया था, लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट करने से पहले पता चला कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम बताओ आप। तो मैंने वेट गेन के रिगार्डिंग बोला कि मैम मुझे वेट गेन गेट करना है, तो उन्होंने मुझे ट्रीटमेंट अच्छा हुआ, अच्छा लग रहा है अभी, पहले भी अच्छा ही था। अभी बोला है कि अभी घर जाना, जो भी होगा अच्छा खाना खाना और तुम्हारा वेट गेन हो जाएगा। सभी लोग को फिर से प्रणाम, धन्यवाद।
सभी को मेरा नमस्कार। <clears throat> मैं राजेश वोरा अहमदाबाद से आया हूँ। बैक पेन था, उसे ठीक कराने का इरादा लेके आया था, लेकिन बोनस में मुझे क्या खाने में सुधार लाने चाहिए वो बहुत अच्छे तरीके से जानने को मिला। यहाँ का पूरा स्टाफ, पूरा डॉक्टर वर्ग सभी बहुत ही अच्छे ढंग से सभी को एंटरटेन करते हैं, सभी का ट्रीटमेंट करते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगा। एक और निवेदन मैं करना चाहूँगा कि ऐसे सेंटर्स और भी स्टेट्स में होने चाहिए, खास करके अगर गुजरात में किया जाएगा तो मेरा मानना है कि बहुत ही लोगों का भी फ़ायदा होगा और ट्रस्ट को भी सेवा का भी मौका मिलेगा और भी फ़ायदा होगा। तो काफ़ी बेहतर रहेगा और भी स्टेट्स में ऐसे सेंटर्स खोले जाएं। बहुत ही बढ़िया काम रहता है। यहाँ का जो फूड दिया जाता है वो भी इतना अच्छा है कि ऐसा लगता ही नहीं कि हमने कुक्ड फूड नहीं खाया है। बहुत ही अच्छा लगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद हमें नई भोजन प्रणाली सिखाने के लिए और नया विचार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
संत जी के चरणों में नमन, बाबू जी के चरणों में नमन। मैं आशीष गांधी हूँ, गुजरात अहमदाबाद से आया हूँ। बाकी सब लोगों ने तो अच्छी अच्छी बातें बताई है, तो वो तो मैं बताना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन मैं मेरा ये पाँच साल की ये जो जर्नी है उसका एक एक्सपीरियंस आपको शेयर कर रहा हूँ। मैं फर्स्ट टाइम यहाँ 19 में आया था, उससे तीन चार महीने पहले मैंने एनडीए स्टार्ट कर लिया था, लेकिन एनडीए से नेचुरोपैथी में क्या चेंज है वो हर चीज़ मेरे को सीखनी थी।
और 19 में मैंने यहाँ आया, मेरे वाइफ के साथ आया। और ये जो चीज़ है नेचुरोपैथी, हस्बैंड वाइफ साथ में सीखेंगे, साथ में करेंगे तो बढ़िया तरीके से हो पाएगा। तो मेरी वाइफ भी मेरे को फॉलो कर रही है, वो भी आई थी। और 19 में हमने यहाँ ये सब सीखा। उस टाइम पे हमने ये तय किया था कि यहाँ का जो संत जी का, भाऊ जी का जो ये यज्ञ है कि पूरे इंडिया में सबको स्वस्थ रखना चाहिए। तब से 19 से अभी तक मैं साल दो साल में इधर आता हूँ और जितने मेरे रिलेटिव है, मेरे दोस्त है, सबको मैं इधर भेजता हूँ। और मेरे हिसाब से जितनी सेवा हो सकती है लोगों को जो दवाइयों से मुक्त करने के लिए जिसका दर्द है उसको मैं इंसिस्ट करके इधर भेजता हूँ। और मेरी खुद की हिस्ट्री में ऐसा है कि पहले मेरा 105 केजी वजन था, तीन महीने में मैंने 25 केजी वेट रिड्यूस किया था। दूसरी चीज़ ये है कि मेरे खुद को ये सिस्टम करते कर, कर रहा था, इसमें जो ज्ञान मिला था, तो बीच में मेरा बुखार 105 हो गया था। बिना दवाई मैंने बुखार 24 घंटे में क्लियर कर लिया। दूसरी चीज़ ये है कि 2022 में मेरी वाइफ का एक्टिवा पे गिर गई थी, सब्जी लेने गई थी, तो उसको एक्सीडेंट हुआ। एक्सीडेंट हुआ तो उसका जो नी था, नी की ऊपर की ढक्कन क्रैक हो गई थी, अंदर का जो बोन था वो टूट गया था। मेरे पास फोटोग्राफ्स है, मैंने सब आ, गुलाब सर को भेजा है। सब डॉक्टरों ने बोला था कि इमीडिएटली ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। मैं आउट ऑफ स्टेट काम के हिसाब से बाहर था, तो मैंने बोला मैं शाम को आता हूँ। अभी डॉक्टर को फ़ोन किया कि आप नॉर्मल ट्रीटमेंट दे दो, फिर हम आके सोचते हैं। तीन अलग अलग डॉक्टर को बताया, सबने बोला इमीडिएटली ऑपरेशन कराना पड़ेगा। फिर मैंने सोचा कि अपनी सिस्टम अपने सीखा है तो सिस्टम पे भरोसा रखिए, ऑपरेशन कराना है तो दो महीने के बाद भी करा सकते हैं। तो मैंने नॉर्मल ट्रीटमेंट ले लिया, प्लास्टर करवाया, डेढ़ महीना उसको फुल आराम दिया। आज डेढ़ साल दो साल हो गए, आज उसको कोई दिक्कत नहीं है, रेगुलर जो रूटीन है वैसे ही फॉलो कर रही है। और जो डायबिटीज़ की आप बात कर रहे हो, तो डायबिटीज़ का भी मैंने इनको रिपोर्ट दिया। मेरे को डायबिटीज़ है नहीं, लेकिन डे, डेढ़ साल पहले सडनली खाने पीने की कुछ हैबिट या कुछ की वजह से मेरा फास्टिंग 380 हो गया था और सुबह का फास्टिंग 180 हो गया था। मैंने 20 दिन में वो क्लियर करवा दिया है। 20 दिन के बाद आज तक अभी तक मेरे को डायबिटीज़ की कोई बीमारी नहीं है। तो ये जो नेचुरोपैथी है वो क्या है कि अपन लोग जानते हैं, लेकिन एडॉप्ट करने के बाद जो छूट जाता है, छूट जाने के बाद फिर से एडॉप्ट करना बहुत मुश्किल है। तो ये अपनी पाठशाला है, जब जब भी छूट जाए तब ये पाठशाला में आके फिर अपना रूटीन कर सकते हो। धन्यवाद गुलाब जी।
हेलो, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। कुछ लोग नहीं आए ना, सब लोग आ गए इधर से, कुछ एक दो छूट गए, नहीं? हाँ छूट गए ना, वो ऐसा छूटना नहीं चाहिए ना। अनुभव है, अनुभव तो हम साझा कर सकते हैं ताकि जो आपने महसूस किया है ये आपके सिवा और कोई बता नहीं सकता, है ना। आपके मन की बात किसी को ऐसे ही पता नहीं चल सकती। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।